नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर संग्राम पाटील इंग्लैंड से बात कर रहा हूँ। साथियों, आपने न्यूज़ में देखा होगा कि यूरो 2020 जो कप चल रहा है फुटबॉल क्लब, इसमें क्रिश्चियन एरिक्सन नाम के एक प्लेयर को कार्डियाक अरेस्ट हो गया ग्राउंड पर और वहाँ पर बहुत कंफ्यूजन पैदा हो गया, सारे खिलाड़ी डर गए। फिर एक मेडिकल इमरजेंसी टीम आई, उन्होंने सीपीआर किया और पेशेंट को, इसको क्रिश्चियन को एईडी मशीन लगाकर उसको शॉक दिया और 12 मिनट के रिससिटेशन के बाद उसको ग्राउंड से लेकर गए और उसको हॉस्पिटल में एडमिट किया। फिर उसके टेस्ट हुए और वो ठीक है, पूरी तरह से ठीक है। ऐसे ही एक वीडियो अभी इंडिया में सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और मेन मीडिया में भी आ गया। तेलंगाना के एक किसी जगह पर पुलिस ऑफिसर ने एक रास्ते पर पड़े हुए कोलैप्स हुए आदमी को ऐसे ही सीपीआर दिया और वो बाहर आ गया। उसका आगे क्या हुआ, उसके कुछ टेस्ट हुए, इन्वेस्टिगेशंस हुए, ये कुछ पता नहीं चला है। दोनों वीडियोस का अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो उस ग्राउंड पर ये डेवलप्ड कंट्री के जो प्लेयर्स हैं, इनके प्लेयर्स से भी ज़्यादा ये हमारा पुलिस का जो नौजवान है, ये ज़्यादा इंटेलेक्चुअल और प्रोएक्टिव निकला। उसने बिना समय गंवाए उसको सीपीआर दिया और उसको बचाने में मदद की। अब वो आगे जाके कितना जिएगा, सही मायने में उसकी जो बेसिक कंडीशन है उसको ट्रीटमेंट मिलेगी क्या, हमारा जो इंडियन पेशेंट है वो अलग बात है। लेकिन जो खिलाड़ी यूरो 2020 के सिर्फ देखते रहे, मेडिकल टीम के आने तक उन्होंने कुछ भी नहीं किया, वो बात हमारी ये पुलिस के नौजवान ने नहीं की, उसने तुरंत एक्शन ली और पेशेंट की जान बचा ली। साथियों, दूसरी एक बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि यहाँ पर यूके में नेशनल हेल्थ सर्विसेज जो गवर्नमेंट की सिस्टम है और सेंट जॉन्स एम्बुलेंस करके यहाँ पर एक वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है जो इमरजेंसी एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करते हैं लोगों को। इन दोनों के कोलैबोरेशन से सत्तर हजार लोगों को सीपीआर की और एईडी की ट्रेनिंग देने दिए जा दी जाएगी यहाँ पर यूके में। तो ये क्यों दी जाएगी? लोगों को जो अलग-अलग जगह पर काम करते हैं उनको ये पेशेंट का जो छाती पर दबाकर उसको कृत्रिम श्वास सांस देना इमरजेंसी में और एईडी के मशीन का इस्तेमाल करना, ये क्यों दिया जाएगा, इसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको बताना चाहता हूँ। ये बहुत अहम मुद्दा है। किसी की जान बचाने के लिए इमीडिएट तुरंत क्या स्टेप्स लेने चाहिए, इसके बारे में ये वीडियो है। तो ध्यान से सुनिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और ख़ास करके जो हमारे प्रशासन और शासन के लोग हैं, लीडर्स हैं, उनको शेयर कीजिए। यंगस्टर्स के जो वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है, काम करते हैं सामाजिक संगठन, उनके साथ शेयर कीजिए ताकि इसके बारे में जानकारी बढ़े और हमारे देश में भी गांव-गांव में ऐसी यंत्रणा खड़ी हो ताकि दिन डेली जो लोग कोलैप्स हो जाते हैं बहुत सारे हिंदुस्तान में, उनको हम बचा सकेंगे, एटलीस्ट उनमें से कुछ लोगों की जान बचा सकेंगे। तो साथियों, यह है chain of survival, British resuscitation council ने ये पब्लिसाइज की है। इसके अनुसार अगर कोई आदमी की कार्डियाक अरेस्ट हो जाती है, उसकी हार्ट रुक जाती है, तो हमें क्या करना चाहिए? चाहे आप हॉस्पिटल में हो या घर पे हो या रास्ते पर हो, जंगल में हो, खेत में हो, कोई आदमी सडन कोलैप्स हो जाता है तो उसके लिए बचाने के लिए क्या-क्या स्टेप्स आवश्यक है। फर्स्ट is, हमको सबसे पहले रिकॉग्नाइज करना चाहिए कि इस आदमी की ब्रीदिंग और हार्ट स्टॉप हो गई है। सो अर्ली रिकॉग्निशन, और जैसे ये रिकॉग्नाइज हो जाते हैं, हम लोग कोई कोलैप्स हो जाता है, कॉल फॉर हेल्प, क्योंकि आप अकेले कुछ नहीं कर सकते हो, आपको प्रोफेशनल हेल्प, मेडिकल इमरजेंसी हो, मेडिकल टीम हो, एंबुलेंस हो, उसको बुलाना चाहिए या किसी को बोलना चाहिए कि आप उनको बुलाओ ताकि मैं यहाँ पर सीपीआर कर सकूँ। जैसे ही डायग्नोज हो जाता है आपको सीपीआर शुरू करना है, क्योंकि इस व्यक्ति का हार्ट रुक गया है और ब्रेन और जो बाकी जो अवयव है उनको ब्लड का सप्लाई बंद हो गया है। अगर आप इनके चेस्ट को कंप्रेशन करके पंप को दबाओगे नहीं तो ब्लड नहीं जाएगा और हर एक मिनट 10% रिस्क बढ़ जाएगा इस आदमी की मरने की। अगर आप उसी समय कुछ सेकंड में ये शुरू हो जाता है आपका सीपीआर और एईडी डिवाइस, तो इनके बचने के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। वो मैं आपको कि अगली स्लाइड्स में बताऊंगा। फिर सीपीआर शुरू करने के बाद अगला स्टेप होता है साथियों अर्ली डिफिब्रिलेशन। तो इसमें रोल आता है एईडी मशीन का, डिफिब्रिलेटर मशीन का, वो भी मैं आपके अगली स्लाइड में बताऊंगा। और जैसे ही किसी का हार्ट वापस आ जाता है, वो सांस लेना शुरू हो जाता है, तो यहाँ पे बात नहीं रुकती है, क्योंकि जिस वजह से इनकी हार्ट रुकी थी, ब्रीदिंग रुकी थी, वह वजह हमने डायग्नोज नहीं की है। उसको डायग्नोज करना है, उसकी ट्रीटमेंट करना है। मैक्सिमम केसेस में हार्ट अटैक आ जाता है, या जिसको हम मेडिकल लैंग्वेज में फोर एच और फोर टी बोलते हैं। तो ये एच से शुरू होता है, हाइपोक्सिया, हाइपोवॉल्यूमिया, हाइपोकैलेमिया, ये और फोर टीज होते हैं। तो इनको इमरजेंसी ट्रीटमेंट करना होता है। ये मेडिकल में जो एक्सपर्ट है वो करेंगे। आप अगर मेडिकल एक्सपर्ट नहीं है तो आप सिर्फ CPR, call for help, recognise, CPR शुरू करो और एईडी का इस्तेमाल सीखो, ये चीजें आपको करनी है। तो जो छाती दबाई जाती है उसके लिए छाती के बराबर सेंटर में ये जो बोन है, सेंट्रल बोन स्टर्नम, उसके सेंटर को आप देखिए, ढूंढिए और उसके ऊपर दोनों हाथ से आप लगभग उसके ऊपर जाइए, ऊपर इस फोटो में जैसे मैंने बताया है। हाथ कैसे रखने हैं तो एक दूसरे को पकड़कर उसको मजबूत सपोर्ट करना है, हाथ को आपके एल्बो स्ट्रेट रखना है और सीधा पेशेंट के ऊपर से छाती को दबाना है पाँच से छह सेंटीमीटर, दो से तीन इंच, ताकि हार्ट का पंप दबे और ब्लड उसका सिस्टम में जाए। तो अगर कोई छोटे बच्चे हो एक, तो उनको एक हाथ के रिस्ट से दबा सकते हो। बिल्कुल छोटा, एक साल से भी छोटा बच्चा हो तो उसको दो उंगली से भी आप चेस्ट दबा सकते हो। तो ये उस हिसाब, साइज के हिसाब से हमें डिसाइड करना है। अब ब्रीदिंग के लिए हमें एयरवे को क्लियर करना है, जो सांस की नलिका है उसको क्लियर करना है। तो उसके लिए हमें चिन लिफ्ट करना है और हेड टिल्ट करना है। तो ये डायग्राम में आप देखिए। और सांस को कैसे चेक करना है, तो ये जो डायग्राम है इसमें जो राइट वाली है डायग्राम, इसमें देखिए कि 10 सेकंड के लिए हमें हमारे कान को उस पेशेंट के, आदमी के, औरत के मुंह के पास लेके जाना है, नाक और मुंह के पास, और देखना है कि वहाँ से कुछ हमें आवाज़ आती है या हवा आती है, और उसी समय उसकी छाती देखे कि वो ऊपर नीचे हो रही है या नहीं, सांस ले रहा है या नहीं। ये सिर्फ दस दस सेकंड करना है। और उसी के साथ हमें हमारे जो यहाँ का जो बोन होता है सेंटर का, जिसको एडम्स एप्पल बोलते बोलते हैं या थायराइड बोन, उसके बाजू में हमें उंगली, दो उंगली रखकर एक साइड में हमें यहाँ की नाड़ी को देखना है, पल्स को। दस सेकंड ये सिर्फ करना है, एक साथ करना है। सांस देखिए, उसको फील कीजिए और उसी के साथ पल्स को देखिए। अगर 10 सेकंड में कुछ महसूस नहीं होता है, पल्स नहीं लगती है, सांस नहीं दिखती है, सांस नहीं फील होती है, या और कोई डाउट होता है, डाउटफुल सिचुएशन में सीधा आप सीपीआर शुरू कर दीजिए। माउथ टू माउथ ब्रीदिंग कैसे देना है, तो जैसे मैंने कहा कि चिन चिन लिफ्ट करना है, हेड टिल्ट करना है, पेशेंट के नाक को दबाना है, मुंह को खोलना है और उसको फिर नाक पिंच करके मुंह में सांस देना है। अब ये बात, ये कोरोना का पीरियड है, अगर कोई आपका घर का आदमी है, घर का बच्चा है, आपको पता है उनको कोई लक्षण नहीं है कोविड के, वो सेफ है, तो ही आप माउथ टू माउथ ब्रीदिंग दीजिए, नहीं तो ये नहीं करना है, सिर्फ छाती दबा के भी काम हो जाता है। तो अगर बच्चे हैं तो उनको नाक दबाने की जरूरत नहीं, नाक और मुंह दोनों हम हमारे मुंह से कवर करके उनको सांस देना है। तो nose pinching is not required. अभी मैं संक्षिप्त में आपको स्टेप्स बताऊंगा कि बच्चों में क्या है, छोटे बच्चों में, बड़े बच्चों में और एडल्ट्स में कौन से स्टेप्स करने हैं। तो कॉल फॉर हेल्प में तो सब में कॉमन है। फिर आप रिस्पॉन्सिवनेस देखिए, सांस नहीं ले रहे हैं, उनका पल्स नहीं लग रहा है, तो सीधा आप उनको चेस्ट पे दबाना शुरू कीजिए। ये छोटे बच्चे हैं तो दो उंगली से कर सकते हैं, बड़े बच्चों को एक रिस्ट से कर सकते हैं। और 30 उनको कॉम्प्रेशंस देने हैं, उसके बाद दो ब्रेथ्स देने हैं, दो सांसें। सो 30 टू 2 रेशियो से हमें ये करना है, 30 कॉम्प्रेशंस 2 ब्रेथ्स। छोटे बच्चों को तो हम एक हाथ से कॉम्प्रेशंस दे सकते हैं, उंगली से या हाथ से, और 30 के बाद दो ब्रेथ्स दे सकते हैं। तो हमें रुकने की जरूरत नहीं है, ये हम करते रह सकते हैं। तो ये करना है। Call for help is very important, क्योंकि आप बच्चे को बचाना है तो आपको एक्सपर्ट हेल्प लगेगी।
थोड़े बड़े बड़े जो बच्चे हैं साथियों, वही सीक्वेंस है, थर्टी कॉम्प्रेशन, टू ब्रेथ्स। यहाँ पर बच्चों में, बड़े बच्चों में एईडी का सिग्निफिकेंस है, क्योंकि जो रिदम डिस्टर्बेंस होते हैं वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन का चांस इसमें बढ़ जाता है और उसकी एक ही ट्रीटमेंट होती है शॉक। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन की treatment, the treatment of choice is shock. तो शॉक को आपको एईडी मशीन या डिफिब्रिलेटर मशीन लगेगा। एडल्ट्स का भी वही करना है हमें, thirty chest compression, two breaths और AED machine, call for AED machine. तो यह सीक्वेंस आप ध्यान में रखिए। उसमें दो चीजें हैं, कॉल फॉर हेल्प करके और रिकग्नाइज कर लिया तो आपको चेस्ट कॉम्प्रेशन शुरू करना है और शॉक की तैयारी करनी है। आपके पास शॉक का मशीन नहीं है तो call for help medical emergency team को बुलाइए, या आप एम्बुलेंस में या गाड़ी में सीपीआर करते करते पेशेंट को ऐसी जगह पर ले जाइए जहां पर आपको ये शॉक देने की व्यवस्था हो, तभी हम उम्मीद कर सकते हैं कि इनमें से कुछ लोग बच जाए। तो ये डिफिब्रिलेटर मशीन और एईडी मशीन होते हैं। जैसे हम एईडी मशीन खोलते हैं उसमें पैड्स होते हैं, पेशेंट्स को पैड दो जगह पर लगाने हैं, वो एईडी मशीन पर उसकी फोटो दी, दी होती है कहाँ पर लगाने हैं। लेफ्ट साइड में हमें पेक्टोरल मसल के ब्रेस्ट के नीचे और राइट साइड में ऊपर पैड लगाकर उसको मशीन को ऑटोमेटिक मोड में डालना है। अगर शॉकेबल रिदम है तो वो शॉक देगा, नॉन शॉकेबल है तो आपको बस चेस्ट कॉम्प्रेशन कंटिन्यू करना है, रोकना नहीं है। जैसे ही आप इंटरप्ट कर देंगे चेस्ट कॉम्प्रेशन, ब्रेन को ब्लड नहीं मिलेगा, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा और ब्रेन के बचने की उम्मीद कम हो जाएगी। तो ये एक साथ हमको करना है। सीपीआर के साथ एईडी लगाएगा एक आदमी और वही एईडी की तैयारी करेगा, और जैसे ही एईडी रेडी हो जाएगा सिर्फ डायग्नोसिस के लिए सीपीआर रुकेगा। एईडी अगर बोला कि कोई शॉक की जरूरत नहीं है, आप सीपीआर करिए, सीपीआर कंटिन्यू करिएगा। अभी मैं कुछ स्टैटिस्टिक्स आपको बताऊंगा। ये जो स्टैटिस्टिक्स है ये वेस्टर्न कंट्रीज का है। Out of hospital कार्डियाक arrest, OHCA कहते हैं, इनमें 1976 टू 99 का जो डेटा है उसमें 8.6 परसेंट लोग बचते थे। 100 लोगों को अगर ऐसे हमने सीपीआर दे दिया बाहर, हॉस्पिटल के बाहर, तो उनमें से 8.6 परसेंट लोग बाहर चलते हुए जिंदा जाते थे। अब ये बढ़ गया है, 9.9 परसेंट हो गया है। 2010 से लेकर 19 में जो डेटा आया है उसे लगभग 10 प्रतिशत हो गया है। ये ये बातें बहुत डिपेंड करती है कि किसने उसको सीपीआर दिया, किस तरीके का दिया और ये कौन से एरिया में उसकी ट्रीटमेंट हुई, कौन से हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट हुई। तो ये quality of CPR, quality of care after CPR भी उसको मायने रखती है। अभी लंदन एम्बुलेंस सर्विसेज का एक डेटा आया है, उन्होंने कहा है कि अगर जो व्यक्ति किसी पेशेंट को देख लेता है, उसको अरेस्ट हो जाता है और तुरंत उसको सीपीआर चालू कर देता है और एईडी का इस्तेमाल भी वही कुछ मिनटों के अंदर कर लेते हैं, तो ऐसे लोग बचने की उम्मीद 57.1 परसेंट होती है। तो आप इससे सोच सकते हो कि सीपीआर शुरू करना और एईडी का मशीन इस्तेमाल करना कितना ज़रूरी है। अब देखिए 8.6 परसेंट, नाइन पॉइंट नाइन परसेंट और अगर आप सही ढंग से ये करते हैं दोनों चीज़ें इस्तेमाल करके तो 57.1 परसेंट इतने लोग बच जाते हैं इनमें से। अगर हम देरी करते हैं सीपीआर शुरू करने में, एक मिनट की देरी से हमको 10 प्रतिशत उसके बचने की उम्मीद कम हो जाती है। तो एक एक मिनट नहीं, एक एक सेकंड इसमें जरूरी होता है। 60 परसेंट जो लोग जिसके हार्ट स्टॉप हो जाते हैं, इनमें वजह होती है heart cardiac arrest, heart attack, myocardial infarction. तो ये बात भी जरूरी है कि जैसे हार्ट वापस आ जाता है उनको स्पेशलिस्ट लोगों के द्वारा उसको हार्ट अटैक की ट्रीटमेंट भी शुरू की जाए। तो एक स्टडी जो कनाडा से आई है, उन्होंने कहा है कि ऐसे कितने लोगों में हार्ट कार्डियाक अरेस्ट हो जाते हैं समाज में, तो 0.6 पर 1000 पर ईयर। 1000 लोग अगर कोई गांव में रहते हैं तो उस गांव में एक साल में 0.6 लोगों में ऐसे हार्ट स्टॉप हो सकते हैं, ऐसा डेटा आया है। तो ये काफ़ी सिग्निफिकेंट है कि हर साल एक गांव में एक आदमी को ऐसा कार्डियाक अरेस्ट हो जाता है, ऐसा ये डेटा है। अगला जो इंफॉर्मेशन है साथियों, अगर हम पहले तीन या पाँच मिनट, तीन से पाँच मिनट का सोचे किसी की हार्ट रुक गई है, तो पहले तीन से पाँच मिनट के बीच में उसका जो रिदम होता है हार्ट का, वो वीएफ होता है, उसको वेंटिलेशन, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन कहते हैं हम। और इसकी ट्रीटमेंट क्या है? शॉक। अगर इसको शॉक मिल जाता है तो इसमें से ज्यादातर लोग बाहर आ जाते हैं पहले तीन से पांच मिनट के बीच में। So you can imagine how important it is to have AED machine आपके गांव में, आपके इलाके में, आपके आजू बाजू में, आपके हॉस्पिटल में ये एईडी का या डिफिब्रिलेटर का मशीन होना कितना जरूरी है। अगर ये इमीडिएट पाँच मिनट के अंदर शुरू कर देते हैं तो ये सबसे ज़्यादा जरूरी है। तो कॉम्बिनेशन है सीपीआर और एईडी, ये दोनों हमको हार्ट और ब्रेन बचाने के लिए जरूरी है। और जब तक आपका एईडी मशीन नहीं आ जाता है, आप सीपीआर ठीक से करते रहिए, सांस देना और छाती दबाना, और पेशेंट अननोन है तो बस सीपीआर करते रहिए, सांस मत दीजिए, इसकी कोई जरूरत नहीं है। तो सीपीआर की वजह से क्या फायदा होता है कि आप सीपीआर अगर करते रहते हैं और बाद में एईडी मशीन आ जाता है तो एईडी के सक्सेस का चांस में बढ़ जाता है। तो इसलिए सीपीआर करना बहुत जरूरी है। जो भी आदमी उसको देखेगा, आदमी या औरत, पेशेंट कोलैप्स हो गया है तो उसको तुरंत सीपीआर शुरू कर दीजिए। ये पेशेंट को बचाने के लिए जरूरी है, ये एईडी के सक्सेस के लिए भी जरूरी है। तो साथियों, आ, मैं आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाऊंगा। मैं यहाँ पर डॉग वॉकिंग के लिए रोज जाता हूँ, तो हमारे रास्ते में एक एईडी का मशीन है। ये क्लिप दे, देखिए, फिर मैं आपसे बात करूंगा और फिर वीडियो खत्म करूंगा।
ये मैं आपको अब जो चीज़ दिखा रहा हूँ उसको एईडी कहते हैं। सो, ये इमरजेंसी में डिफिब्रिलेटर करने के लिए। तो साथियों, ऐसे एईडी वेस्टर्न कंट्रीज़ में आप कहीं बगीचा में चले जाओ, कहीं स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में चले जाओ, थिएटर के एक शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में चले जाओ, या डॉग वॉकिंग लोगों का एक डॉग वॉकिंग का ग्राउंड है, स्कूल है, ऐसे जगह पर ये एईडी मशीन रखे है और वहाँ पर लोगों को पता होता है कि एईडी कहाँ है, उसका जो लॉक है वो कैसे खोलना है और उसको कैसे इस्तेमाल करना है। अब मैं आपसे गुजारिश करूँगा, मैं अपील करूँगा कि हम लोग अलग अलग तरीके के डोनेशंस इकट्ठा करते हैं, चंदा इकट्ठा करते हैं, अलग अलग प्रोग्राम्स करते हैं। उसकी बजाय अगर हम हमारे गांव में जो युवक है, युवतियां है, उनको सीपीआर का ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करें और हमारे गांव के जो भी डॉक्टर है या दवाखाना है या मंदिर है या मस्जिद है, वहाँ पर अगर हम एक एईडी का मशीन रख दे कि जो हर साल चेक होता है, उसकी सर्विसिंग होती है, ठीक होता है, हमें पता है यह चलता है और वो 24 घंटे उसको एक्सेस रहे ताकि कोई अगर कोलैप्स हो जाए तो वो कोई भी जाकर उसको उठाकर लेके आ सकता है। ऐसे अगर हम उपक्रम करें तो हर गांव में अगर एक बार भी इसका साल भर में इस्तेमाल हो गया तो उस आदमी के या औरत के बचने के चांसेस 50 परसेंट के ऊपर हो जाते हैं। मतलब 100 लोग अगर ऐसे कोलैप्स होते हैं तो उसमें से 50 कम से कम लोग हम बचा सकते हैं। अगर ये व्यवस्था हमारे गांव में, मोहल्ले में, कॉलोनी में, हमारे वर्किंग प्लेस पर, हमारे स्कूल में, कॉलेज में है तो। तो सोचिए यह कितना जरूरी है। आगे जाकर मैं एक दो ऐसे वीडियो बनाऊंगा जिसमें ये सीपीआर का टेक्निक मैं डिटेल में बताऊंगा। एईडी का यूज भी मैं मेरे हॉस्पिटल की जो लैब है वहां पर आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा कि एईडी कैसे इस्तेमाल करना होता है। आप ये प्रोजेक्ट आपके एरिया के जो प्रशासन के लोग हैं, आपके एरिया के जो लीडर्स है, उनसे ये वीडियो शेयर कीजिए, जो सामाजिक संगठन है उनसे शेयर कीजिए और इस पर जरूर सोचिए कि आपके गांव में, कॉलोनी में कुछ लोग सीपीआर में ट्रेन हो, एईडी में ट्रेन हो और आपको एईडी पाँच मिनट के अंदर अवेलेबल हो ताकि आप आपके जो करीबी लोग हैं उनकी जान बचा सकते हो। I hope this is useful. Please do share with everyone. Take care. Bye bye.